Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे कच्चे aam ka murabba. अगर आपको मेरी ये आज की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। कच्चे aam ka murabba बनाने के लिए मैंने एक किलो कच्चे आम को छील करके गुठली हटा करके इस तरह से लंबे लंबे पीसेज में कट कर लिया हुआ है। आप चाहें तो छोटे छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं। एक कढ़ाई में हमने तीन से चार चम्मच के जितना सरसों का तेल डाला हुआ है। यहाँ पर मैंने कुछ मसाले लिए हुए हैं, एक चम्मच सौंफ, आधा चम्मच अजवाइन, एक छोटा चम्मच जीरा और एक चम्मच कलौंजी ली हुई है। जैसे ही तेल अच्छा सा गर्म हो जाएगा ये सारे मसाले हम इसमें डाल देंगे और मसालों को हल्का सा भून लेंगे। तो ये देखिए जीरा और सौंफ अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इसी के साथ साथ हम इसमें ये कटे हुए आम डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। तेल हल्दी के साथ जब हम इसे इस तरह से मिक्स करते हुए बनाते हैं तो मुरब्बे का कलर बहुत अच्छा आता है। तो ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर दीजिए। मैंने सारे आम इसमें डाल दिए हुए हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से मीडियम फ्लेम में आपको कच्चे आम को कम से कम एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लेना है। अब हम इसमें गुड़ डाल देंगे। तो यहाँ पर जितने मैंने आम लिए थे, एक किलो आम के लिए मैं एक किलो गुड़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप चीनी का इस्तेमाल करते हैं तो आप इसकी आधी क्वांटिटी यानी कि आधा किलो चीनी डालिएगा। ये देखिए गुड़ को मैंने बड़े-बड़े टुकड़े में डाला हुआ है। कोशिश करिएगा कि आप इसे छोटा-छोटा तोड़ के डालें ताकि ये जल्दी से पिघल जाए। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, इसमें आपको पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ही नहीं करना है। धीमी आंच में इसे इसी तरीके से बीच-बीच में अलटते हुए पलटते हुए पका लीजिए। नमक डाल देंगे जिससे कि इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर आएगा। थोड़ा सा मैं इसमें काला नमक भी डालूंगी, काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और धीमी आंच में गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने दीजिए। अगर आप पानी डाल देंगे तो जो मुरब्बा है वो ज़्यादा जल्दी ख़राब हो जाता है, यानी कि उतना टिकाऊ नहीं होता है। ये देखिए धीमी आंच में मैंने इसे पकाया हुआ है और आप देख पा रहे होंगे कि इसका जो गुड़ था वो कितने अच्छे से पिघल गया है। और मैंने बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया हुआ है क्योंकि मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ, जिसे हम स्टोर भी कर सकते हैं। और इसे इस तरह से चार से पाँच मिनट और पका लीजिए। एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालिए जिससे कि इसमें अच्छा सा तीखा चटपटा टेस्ट आएगा। मिर्च की क्वांटिटी भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए और जितना थिक मुरब्बा आपको पसंद हो, फ़िलहाल मुझे थोड़ा सा जूसी जूसी सा मुरब्बा पसंद है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे इसमें हल्का सा पानी है क्योंकि जब ये रखा रहेगा तो और भी ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो इसे मैंने बिना पानी के ही बनाया हुआ है। और ये लीजिए हमारा मुरब्बा बनके तैयार है। और इस तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। बट अगर आप चाहें तो इसमें एक दो चम्मच विनेगर डाल सकते हैं जिससे कि इसकी सेल्फ लाइफ और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। अगर आपको मेरे ये कच्चे aam ka murabba की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।